आप सभी लोगों को हिंदी दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज 14 सितंबर को हम लोग हिंदी दिवस मना रहे हैं, तो आप सभी लोग भी अपनी भाषा पर मान करिए, सम्मान करिए। हमारी भाषा हमारी पहचान है, हमारी शान है। मैं आप सभी लोगों से ये कहना चाहूँगी कि जब आप अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं और जब भाषाओं को सीखते हैं तो अपनी पहचान, जो कि आपकी पहचान है हिंदी भाषा, इसको आगे लेकर चलिए। हमेशा ये बात याद रखना जीवन में कि कभी कोई दूसरे देश की भाषा हमारी पहचान नहीं बन सकती। अगर आप किसी विदेश में जा रहे हैं और वहाँ जाकर अगर आप हिंदी बोलते हैं तो आपकी भाषा मात्र से ही दूसरे लोगों को पता चल जाता है कि आप किस देश के वासी हैं। तो ये बात अच्छी तरह से अपने दिमाग में रखिए कि आपकी भाषा आपकी पहचान है, आपका मान है, आपका सम्मान है। और साथ ही साथ मैं अपनी आने वाली पीढ़ी को एक संदेश देना चाहूँगी कि आजकल आप जैसे व्हाट्सएप जैसी साइट पर जाकर आप जो चैटिंग करते हैं, जो कि देवनागरी लिपि को छोड़कर आप रोमन लिपि में जा रहे हैं, इसको भी थोड़ा सा कम करिए। आप अपनी लिपि जो कि देवनागरी लिपि है उसको अपनाने की कोशिश करिए। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ? क्योंकि अगर आप रोमन लिपि में हिंदी को लिखना शुरू कर देंगे तो आपको जीवन में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको देवनागरी लिपि आएगी नहीं, यानी आपके दिमाग से वो निकल जाएगी और जब बात आएगी देवनागरी लिपि लिखने की तो आपको वर्तनी अशुद्धियाँ शुरू हो जाएंगी और फिर आप कहेंगे हाय ये हिंदी कितनी कठिन है, ये तो आती ही नहीं है। तो आपको अभ्यास में रखना है। अभी आप छोटे बच्चे हो तो जब छोटे बच्चे किसी भाषा को पढ़ते हैं तो वो बहुत आसानी से भाषा को सीख लेते हैं। तो आप लोगों को अपनी दोनों भाषाओं को, जो भी या दोनों नहीं तीनों चारों जितनी भाषाएं आप अपनी सीखना चाहते हैं उन सबको सीखना चाहिए। और मेरा आपसे यही कहना है कि आप लोग देवनागरी लिपि को लिखना शुरू करिए। मैंने आजकल बच्चों को देखा है कि जब वो अपनी नोटबुक पे लिखते हैं तो वहाँ पर भी रोमन लिपि लिख रहे हैं। चलो मैं मानती हूँ कि हमारे जो इंजीनियर हैं उन्होंने अपनी भाषा के लिए कोई कीबोर्ड ढंग से बनाया नहीं, जिस वजह से आप देवनागरी नहीं लिख पा रहे हैं। लेकिन जब आप कलम से लिखते हैं, अपने हाथ से, अगर उस समय भी आप देवनागरी नहीं लिख रहे हैं तो ये आपकी गलती है। तो इसीलिए मैं इस मंच से अपने सभी माता-पिता को और अपने सभी अध्यापकों को ये कहना चाहती हूँ कि अपने बच्चों को ये देवनागरी लिपि लिखना भी सिखाइए और ये ध्यान रखिए कि आपका बच्चा दोनों भाषाओं को उनकी दोनों लिपियों में ही लिखे तो उसे भाषा का अच्छे से ज्ञान होगा। इन्हीं शब्दों के साथ एक बार फिर से आप सभी लोगों को हिंदी दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं।